हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं आलू और परवल की मसालेदार तीखी चटपटी ग्रेवी वाली सब्जी। आप इसे शादियों के मौसम में भी खाए होंगे। ये बहुत ही टेस्टी यमी बनती है सब्जी और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने परवल लिया है 250 ग्राम और इसे अच्छे से धो करके, साफ़ करके, छील करके इसे काट लिया है हाफ हाफ। और यहीं पे उबले हुए आलू लिया है मैंने तीन बड़े साइज के और इसे भी मैंने धो करके हाफ हाफ काट लिया है छील करके। और यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है तीन बड़े चम्मच और उसमें परवल को डाल करके हम डीप फ्राई करेंगे, हल्का ब्राउन होने तक इसे फ्राई करेंगे। और इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच नमक। नमक डालने से ना फ्रेंड्स परवल जो होते हैं थोड़े से नरम हो जाते हैं और जल्दी वो अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। और हल्दी डालने से इसका कलर बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह हम लो टू मीडियम फ्लेम पर परवल को फ्राई कर लेंगे। देखिए ये हल्का फ्राई हो गया है और ये हाफ हमारा कुक हो गया है परवल। तब इसे हम अच्छे से तेल को सेपरेट करते हुए निकाल लेंगे। फिर इसी तेल में हम फ्राई करेंगे आलू को भी इसी तरह से हल्दी और नमक हाफ हाफ टीस्पून डाल करके। और इस तरह से डालने से ना सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। इस तरह से फ्राई हो जाता है ना सब, तो सब्जी का टेस्ट भी अच्छा बढ़ जाता है, अच्छा हो जाता है। तो देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गया है हमारा, तो इसे भी हम निकाल लेंगे आलू को अच्छे से तेल को सेपरेट करते हुए। और फिर इस तेल में हम डालेंगे तेज पत्ता, कुछ खड़े गरम मसाले और साबुत जीरा डालेंगे। और फिर बारीक कटा हुआ दो प्याज डाल रहे डालेंगे और फिर कटी हुई पाँच से छः हरी मिर्ची और हरी इलायची सभी को डाल करके हम मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से ब्राउन करेंगे। और देखिए हमारा प्याज अच्छे से हल्का ब्राउन हो गया है। तब यहीं पे हम डालेंगे अदरक, लहसुन और टमाटर का पेस्ट। मैंने यहाँ पर टमाटर दो लिया है और एक बंच पूरा लहसुन लिया है और अदरक लिया है दो इंच। सभी का पेस्ट बना करके हम इसे फ्राई करेंगे एक मिनट तक लो फ्लेम पर। जब देखिए अच्छे से फ्राई हो गया है तब इसमें हम डालेंगे मसाले। यहाँ पे डाल रहे हैं काली मिर्च और जीरा पाउडर टू टीस्पून डालेंगे और यहीं पे डालेंगे one teaspoon Kashmiri red chilli powder. फिर डालेंगे धनिया पाउडर एक चम्मच फिर यहाँ पे किचन किंग मसाला डालेंगे एक चम्मच, फिर डालेंगे गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच, फिर यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्ची डालेंगे एक चम्मच और हल्दी डालेंगे आधा चम्मच और स्वाद अनुसार नमक। याद रखेंगे कि हम सब्जी को जब फ्राई कर रहे थे तो उसमें भी हमने नमक डाला था, तो अपने आप अपने स्वाद अनुसार आप नमक डालें और इसे हल्का सा पानी डाल करके इसको फ्राई करेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर सब्जी को। तो सब्जी चिपक रही थी तो मैंने यहाँ पे आधा कप पानी डाला है। आप इस तरह पानी डाल करके और इसे अच्छे से मसालों को तेल आने तक, तेल सेपरेट होने तक भूनते रहिए ढक ढक करके। ढक करके भूनने से ना फ्रेंड्स सब्जी का जो सारे जो स्वाद होते हैं ना, मसालों के जो खुशबू होती है ना, वो बरकरार रहती है। तो इसीलिए ढक ढक करके अच्छे से भुनिए। और देखिए यहाँ पर अच्छे से भुन गया है सारे मसाले हमारे। तो यहाँ पे हम फ्राई किए हुए सब्जियों को डाल देंगे। फिर इसमें मैंने डाला है हरा धनिया पत्ता खुशबू आने के लिए, और इसे भी हम मिलाते हुए इसको करीब एक मिनट तक हम लो फ्लेम पर मसालों को अच्छे से लपेटते हुए इसे सब्जी को भूनेंगे। और देखिए कितनी यमी अभी से ही दिख रही है। मैंने ग्रेवी के लिए यहाँ पर एक कप पानी डाला है। आप अपने अनुसार ग्रेवी को कम या ज़्यादा कर सकती हैं। तो देखिए इस तरह से डाल करके पानी को हम करीब पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर इसे पकाएंगे। फ्रेंड्स, इसे आप चावल के साथ, कोई भी पराठे के साथ, रोटी के साथ और चावल दाल के साथ खा सकते हैं। और ये देखिए कितनी यमी टेस्टी सब्जी हमारी बन के तैयार है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें। Thank you, शुक्रिया, बाय बाय।